Hello students, कैसे हैं आप सब? चलिए स्टार्ट करते हैं आज की worksheet. तो आज की worksheet है आपकी worksheet number 92B, EVS की worksheet है, class 4 की, दिनांक है 18 OCTOBER। यहाँ पे आपको अपना नाम और यहाँ पे आपको अपने टीचर का नाम लिखना है। नमस्ते प्यारे बच्चों, हम आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। प्यारे बच्चों, क्या आपने भूकंप शब्द सुना है? बिल्कुल सुना होगा। भूकंप का मतलब होता है अर्थक्वेक। धरती के अंदर हलचल होने से आता है। भूकंप क्यों आता है? जब धरती के अंदर हलचल होती है जिसके कारण भूकंप आता है। यह एक प्राकृतिक आपदा है जिसका, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं नेचुरल डिजास्टर है, जो कि बहुत तबाही मचा सकता है। इसको टाला तो नहीं जा सकता है, पर इसके आने पर कुछ खास बातों का ध्यान रखकर हम अपने जीवन और संपत्ति की रक्षा कर सकते हैं, जिसे आपदा प्रबंधन डिजास्टर मैनेजमेंट कहते हैं। आज हम भूकंप के दौरान बरती जाने वाली सावधानियों के बारे में जानेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है, भूकंप आने पर हमें कुछ ज़रूरी बातों का ध्यान रखना चाहिए। नीचे दिए गए वाक्यों में आपको भूकंप के दौरान अपना अपनाई जाने वाली सावधानियों सावधानियां दी गई हैं। सही विकल्प चुनकर अपनी कॉपी में लिखिए। यदि आप इमारत में हैं तो लकड़ी को मजबूत फर्नीचर से मजबूत फर्नीचर के नीचे रहें और आपकी गिरती हुई वस्तुओं से रक्षा होगी। ठीक है, अगर आप मजबूत फर्नीचर के नीचे रहेंगे तो आपकी जो वस्तु गिरेगी उससे आपकी रक्षा होगी। मजबूत वस्तु आपके दीवार को मजबूत वस्तु अथवा दीवार को पकड़ें। ठीक है, क्या आएगा यहाँ पे? पकड़ें, जिससे आप गिरेंगे नहीं। लिफ्ट का प्रयोग ना करें। यहाँ पे क्या आएगा बच्चों? ना करें। अगर यदि आप बाहर हैं तो, ठीक है, यदि आप बाहर हैं तो इमारतों से दूर खड़े हों रहें और खुले मैदान में जाएं। क्षतिग्रस्त क्षेत्र क्षतिग्रस्त क्षेत्र से दूर रहें। यदि संभव हो तो रेडियो ऑन करें। ठीक है, रेडियो ऑन रखें। अपनी और दूसरों की चोट की जांच करें। ठीक है, अब आगे चलते हैं। भूकंप से बचने का पहला नियम नीचे दर्शाया गया है। इस नियम को अपने हमें सबसे पहले अपने सिर को बचाना चाहिए। इस नियम के निर्देश में संकेत बॉक्स की सहायता से अपनी कॉपी में लिखिए। तो बच्चों ये तीन चित्र दिए गए हैं। पहला है, देखिए ये झुका, फिर ये टेबल के नीचे घुस गया और फिर इसने इस टेबल को जोर से पकड़ लिया। तो देखिए पहले है ड्रॉप, मतलब नीचे झुकिए। ठीक है, hide yourself under the furniture, आपके अपने आप को फर्नीचर में छुपा लीजिए। पहला ये हो गया, दूसरा ये हो गया आपका, थर्ड ये हो जाएगा होल्ड द फर्नीचर, फर्नीचर को कस के पकड़ लीजिए। अब आगे चलते हैं थर्ड, नीचे दिए गए पंक्तियों को वाचन कीजिए और भूकंप संबंधी दो सावधानियों को अपनी कॉपी में लिखिए। जब भी जब कभी जब भी भूकंप आए खुद को खुद के होश ना गंवाएं, घरों से निकलकर किसी खुली जगह पर चले जाएं। यदि घर से निकलना संभव ना हो तो मजबूत टेबल या कुर्सी में छिप जाएं। टेबल को कसकर पकड़ लें, बिल्कुल भी ना घबराएं। पहले खुद संभलें फिर दूसरों की जान बचाएं। ठीक है बच्चों, तो देखिए दो सावधानियां लिखनी है आपने। तो पहली सावधानी क्या लिख सकते हैं आप?
पहले तो यही लिख, यही लिखने, लिखेंगे आप कि खुद का होश ना गंवाएं, मतलब घबराना नहीं चाहिए हमें, ठीक है। और दूसरी लिखेंगे घरों से निकलकर किसी खुली जगह पर चले जाएं। दो सावधानी आप ये लिख सकते हैं। अब देखते हैं कि अभिभावकों के लिए क्या सुझाव दिया गया है। बच्चों के साथ भूकंप संबंधी सावधानियों के बारे में चर्चा कीजिए और यदि संभव हो तो बच्चों को अपने सिर को बचाने वाले नियम का अभ्यास प्रैक्टिस ड्रिल करवाइए। तो बच्चों ये थी आपकी आज की worksheet. मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में। बाय बच्चों, टेक केयर।